क्या ईश्वर का साक्षात दर्शन संभव है? ईश्वर को जानने के पहले ईश्वर से संबंधित कुछ अन्य तत्वों के बारे में जानते हैं, जैसे सृष्टि, देवी देवता, अवतार इत्यादि। पहले जानते हैं सृष्टि क्या है, व्हाट इज़ क्रिएशन. ये जो भी हम देखते हैं, ये जो भी आकार है, वो सृष्टि है और इसका निर्माण परमात्मा करता है, सृष्टिकर्ता परमात्मा है। तो जो भी आकार है, अर्थात जो भी ग्रह है, नक्षत्र है, सूरज है, चांद है, तारे हैं, जीव जंतु हैं, और जीव जंतुओं में भी कोई स्थिर है, कोई जंगम है। जैसे वृक्ष है वो खड़े हैं, और जितने हैं जैसे बाघ है, भालू है, मनुष्य है, वो सब जंगम है। उसी तरह जीवात्माएं हैं, स्पिरिट्स हैं, जो सूक्ष्म है, दिखाई नहीं पड़ती, स्पिरिट वर्ल्ड में रहती हैं, और वे फिर स्पिरिट वर्ल्ड से, जैसे मनुष्य को लें तो माँ के गर्भ में वो जीवात्मा प्रवेश करती है, और माँ के गर्भ में जो भ्रूण है उसमें पृथ्वी तत्व है, जल तत्व है, अग्नि तत्व है, वायु तत्व है, और ये जो स्पिरिट आता है सूक्ष्म शरीर में, इसको हम आकाश तत्व कहते हैं, क्योंकि आकाश से आता है। इसमें ईथर तत्व होता है, आकाश तत्व होता है। तो ये जीवात्माएं कहलाती हैं। और फिर जीवात्माओं में से कई ऐसे हैं जो सृष्टि के प्रबंधन में हिस्सा बटाते हैं, उनको देवी देवता कहते हैं। और जानते हैं कि ये देवी देवता क्या है। जैसे मैंने कहा, सृष्टि का संचालन देवी देवता करते हैं। प्रमुख तीन देव हैं जिनको हम त्रिदेव कहते हैं। भगवान ब्रह्मा है, भगवान शिव हैं, भगवान विष्णु है। ये मुख्य देवता हैं। भगवान ब्रह्मा वर्ल्ड ऑफ क्रिएशन के गवर्नर हैं, अर्थात जो भी जीव जंतु बनते हैं उनका डिजाइन क्या होगा वे तय करते हैं, बीजात्माओं का निर्माण वो करते हैं। तो उनको हम भारतवर्ष में भगवान ब्रह्मा कहते हैं। लेकिन पश्चिम में जाओ तो उनको कहते हैं governor of world of creation. बात एक ही है, नाम से कोई फर्क नहीं पड़ता। दूसरे भगवान शिव हैं, अर्थात मृत्यु के बाद जहाँ सब प्राणी जाते हैं उनका जो गवर्नेंस है वो भगवान शिव करते हैं। और इस तरह जो जब तक वहाँ रहते हैं वहाँ उनका गवर्नेंस होता है, फिर वो माँ के गर्भ में आ जाते हैं तो जीव जंतु बन जाते हैं। तो भगवान शिव को वो governor of world of spirits कह सकते हैं, कहते हैं। और फिर तीसरे हैं भगवान विष्णु।
जो वो governor of world of enlightened ones कहे जाते हैं, अर्थात जो मोक्ष को प्राप्त लोग होते हैं वो विष्णु लोक में जाते हैं और धर्म के स्थापना की जिम्मेवारी भगवान विष्णु को है। अब ये मुख्य देवता है। अब इनके अंतर्गत लाखों देवता हैं जो सृष्टि के संचालन में अपनी भूमिका निभाते हैं, लेकिन फिर भी उसमें से पांच देवता मुख्य हैं। कौन-कौन है? जैसे गणेश हैं, वो पृथ्वी मंडल के इंचार्ज हैं। भगवान गणेश वो पृथ्वी मंडल में जो भी पृथ्वी पर होता है, जो भी घटनाएं घटती हैं, तो उसके मुख्य प्रभारी गणेश हैं। उसी तरह से जलमंडल है, बड़ा विराट है जलमंडल, बल्कि जितना भूमंडल है, जो सतह है जहाँ, उससे ज़्यादा तो जलमंडल है। तो जलमंडल के जो देवता हैं उनका नाम वरुण है। वे जलमंडल के प्रभारी हैं, हाइड्रोस्फीयर के। पहला लिथोस्फीयर हुआ पृथ्वी मंडल, फिर हाइड्रोस्फीयर हुआ, और फिर जो है जो तीसरे देवता अग्निदेव हैं, वो ऊर्जा मंडल के अधिकारी हैं, एनर्जी स्फीयर, अर्थात जो भी आग जलती है या जो भी ऊर्जा है, क्योंकि ऊर्जा की बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका है जीवन में, सृष्टि में, तो उसके इंचार्ज अग्निदेव हैं। और फिर वायुमंडल है, तो वायुमंडल, वायु की बड़ी भूमिका है, क्योंकि वायु ही जीवन है। तो वायुमंडल के जो देवता हैं उनका जो इंचार्ज है वो वायुदेव कहलाते हैं। और फिर आकाश है, टेम्परेचर का नियंत्रण है, बारिश होती है, तो उसके इंचार्ज भगवान इंद्र हैं। और भगवान इंद्र सभी देवताओं में कोऑर्डिनेशन भी करते हैं। इस तरह से ये पांच देवों की सृष्टि के संचालन में महत्वपूर्ण भूमिका है। तुमने चूंकि पूछा है कि क्या ईश्वर का साक्षात दर्शन संभव है, तो मैं बताऊं कि आकार रूप में दर्शन ये देवी देवता देते हैं और इनका आकार सूक्ष्म होता है, सामान्यतः आंखों से नहीं देखा जा सकता, लेकिन जिस पर वो दिखो दिखाना चाहते हैं उसको वे दिखला देते हैं। लेकिन और किस रूप में दिखलाते हैं? ऑर्ब के रूप में, जैसे अलग अलग रंग के होते हैं, लेकिन मुख्यतः श्वेत रंग के आ, होते हैं, गोल्डन कलर के भी होते हैं, और चांद जैसा, पूर्णमासी के चांद जैसा, ऐसा कह लो, उनका दर्शन होते हैं। लेकिन वे आकार भी धारण कर सकते हैं, जैसे भगवान शिव हैं या अन्य देवता हैं, वो आकार भी धारण करते हैं। जिस आकार से तुम पहचान सको कि भगवान शिव हैं, ऐसा वे रूप धारण करते हैं। लेकिन बड़ी बात यह है कि वो संदेश देते हैं। अगर तुम थोड़ा निर्विचार हो जाओगे तो उनका संदेश प्राप्त होता है। स्वप्न में भी संदेश देते हैं और प्रकट में भी संदेश देते हैं और दर्शन भी देते हैं।
अब आओ जानते हैं कि अवतार क्या है। ये जैसे भगवान विष्णु समय समय पर धर्म की रक्षा के लिए अवतार लेते हैं। जैसा मैंने कहा कि भगवान विष्णु की जिम्मेवारी है, उनका उत्तरदायित्व है कि धरती पर धर्म की रक्षा हो, धर्म का प्रचार प्रसार हो, सतधर्म की स्थापना हो। और जब देखते हैं कि अधर्म बढ़ जाता है, असुर बढ़ जाते हैं, असंत बढ़ जाते हैं, दुष्ट बढ़ जाते हैं, तो उसको बैलेंस करने के लिए भगवान विष्णु अवतार लेते हैं, जिसके लिए भगवान कृष्ण गीता में कहते भी हैं, यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानमधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। जब जब अधर्म की वृद्धि होती है, धर्म की हानि होती है, तो धर्म की स्थापना के लिए मैं अवतार लेता हूँ, अपने आप को सृजन करता हूँ। क्या उद्देश्य है? परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृताम। साधुओं के उद्धार के लिए, सज्जनों के उद्धार के लिए और दुष्टों के संहार के लिए धर्म संस्थापनार्थाय संभवामी युगे युगे। और धर्म के स्थापना के लिए अलग अलग समय में मैं स्वयं अवतार लेता हूँ। तो इस आधार पर जैसे भगवान विष्णु के दस अवतार माने जाते हैं। मत्स्य अवतार है, कच्छप अवतार है, तीसरा वाराह अवतार है, चौथा नृसिंह अवतार है, पांचवा वामन अवतार है, छठा परशुराम अवतार है, सातवां राम अवतार है और फिर आठवां भगवान कृष्ण का अवतार हुआ, नौवां भगवान बुद्ध का अवतार हुआ और एक दसवां अवतार जो आगामी होना है वो कल की अवतार कहा गया है, जो भविष्य के गर्भ में छुपा है कि कब भगवान विष्णु कल्कि के रूप में आएंगे और लोगों का इंतज़ार रहता है, प्रतीक्षा रहता है। तो बहुत सारे लोग इसका लाभ उठा करके अपने को जान जाती है। एग्जिस्टेंस is godliness, और वह मुख्यतः नार है। और आकार भी जो point zero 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 one percent है वो उसी का हिस्सा है। जैसे ईशावास्य कहता है, ईशावास्य इदम सर्वम, ये जो सारा अस्तित्व तुम देख रहे हो, ये विराट आकाश, ये अस्तित्व तुम देख रहे हो जिसमें कि ग्रह नक्षत्र तारे भी हैं थोड़े बहुत, तो ईशावास्य इदम सर्वम और यत किंचित जगत त्यान जगत, ये थोड़ा बहुत जगत जो है, जो आकार है, यह भी परमात्मा ही है। बड़ी महत्वपूर्ण घोषणा है। तो जो अब ईश्वर जो है वो अब कैसा है, जो जो निराकार है, क्योंकि मैंने बताया कि 99.9999% जो है, क्योंकि ये जो तारे दिखाई पड़ते हैं, सूरज दिखाई पड़ता है, इतने विराट आकाश वो जुगनी की तरह चमक रहे हैं। अब जानते हैं वास्तव में ईश्वर जो जीवंत है, जो निराकार है, जो आकाश है, तो वो कैसा है, उसको कैसे जानेंगे? तो स्वरूप निरंजन है। अचल का क्या मतलब है? वो स्थिर है, आंख से देख नहीं सकते उसको क्योंकि वो पारदर्शी है, इसलिए उसको देखा नहीं जा सकता। वो निरंजन है, वो रंगहीन है। तो ये उसका रूप है, रूप की दृष्टि से और गुण की दृष्टि से वो कैसे है? शिवम है, सुंदरम है। इसलिए कहा जाता है ना सत्यमेव जयते, शिवम है। ये देखते हो ये प्रकृति कितनी सुंदर प्रकृति का सृजन किया है, इसलिए वो प्रमोटर ऑफ ब्यूटी है, प्रमोटर। और शिवम का अर्थ क्या हुआ? प्रमोटर ऑफ वेलनेस है। और ये इस तीन अर्थात कि वो जो भाव की दृष्टि से बताया, गुण की दृष्टि से बताया कि जिसने आकाश की चैतन्यता को जाना उसने ही परमात्मा को जाना। अब तुम आकाश को तो सब लोग देख रहे हैं, आकाश को तो सब लोग जा रहे हैं, जान रहे हैं, लेकिन वो परमात्मा को तो नहीं जान रहे हैं। लेकिन साधना करते करते सदगुरु के साथ चलते चलते एक दिन ये तुमको आकाश तुम्हारे लिए जड़ नहीं होगा, ये आकाश तुम्हारे लिए चेतन हो जाएगा, सर्वज्ञ हो जाएगा। और ओशो कहते हैं जिस दिन तुमने आकाश में चैतन्यता का अनुभव किया, कल्पना की बात नहीं, मान्यता की बात नहीं, जब तुमने अनुभव किया जिस दिन, उसी दिन तुमने परमात्मा को जाना। क्या करें, दिया के नीचे घेरा क्या करें। तो अब जानते हैं कि ईश्वर का साक्षात दर्शन क्या है। ये जो चैतन्य आकाश है, ये जो आकाश है, तुमने जाना एक दिन कि ये चैतन्य है, एक झीना झीना पर्दा है। संतों ने कहा ये रोम रोम जो है यही एक झीना पर्दा है। पर्दे के इस पार हाँ जीवात्मा है और पर्दे के उस पार परमात्मा है। नॉलेज।